स्टूडेंट्स, हमने लास्ट क्लास में ये एक्सप्लेन करा था कि सिंपल केस में कैसे होता है एंड सरेंडर केस हम पढ़ेंगे एंड एक्वायर केस। अब हम सिंपल केस को स्टडी करते हैं। सिंपल केस में जो हमारा ओल्ड रेशियो है वही सेक्रीफाइस रेशियो होगा। सेक्रीफाइस रेशियो का formula old ratio minus new ratio बनेगा। एक्स वाई और जेड के ओल्ड रेशियो दे रखे हैं five by ten, three by ten, two by ten. A admit हो रहा है वन बाई फाइव से। हमने एक फर्म का प्रॉफिट लेट कर लिया वन। अब वन में से हमने जो एडमिट हो रहा है वन बाई फाइव माइनस किया, then four by five. It means X Y Z ने कुछ कंट्रीब्यूट, कुछ सेक्रीफाइस किया होगा, तभी इसके जो हमारा न्यू partner एडमिट हुआ है एक्स, उसके फोर बाई फाइव बने होंगे। जैसे एक्स के फोर बाई फाइव मल्टीप्लाई, मैंने कहा था सिंपल केस में सिर्फ मल्टीप्लिकेशन होता है, डायरेक्ट आप मल्टीप्लिकेशन कर देंगे four by five into old ratio से आप इसके मल्टीप्लाई कर दीजिए four by five three by ten से and two four by five two by ten से। अब हमें डिनोमिनेटर दोनों का ही सेम चाहिए, सब जगह फिफ्टी फिफ्टी आ रहा है तो हम टेन टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सब जगह फिफ्टी आएगा। देन हम कैलकुलेट करेंगे तो ten ratio six ratio four ratio five. पहले हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं देन माइनस करते हैं सिंपल केस में। एंड देन जो सेक्रीफाइस का केस होता है उसमें हम डायरेक्ट ऑफ मतलब मल्टीप्लिकेशन करते हैं। अब हम फॉर्मूला लगाएंगे old minus new, old ratio के हमारे क्वेश्चन में दे रखे हैं एंड देन न्यू रेशियो हमारे निकल के आए हैं, जैसे कि दस ratio ten ratio six ratio four ratio five, तो पाँच छः सात आठ नौ उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस पच्चीस। एंड देन इन सबको आप डिवाइड करिए, रेशियो लिए फिर डिवाइड करिए, माइनस एलसीएम लेंगे सबसे पहले, फिर मल्टीप्लिकेशन करेंगे, देन माइनस करेंगे। जैसे आपको बेसिकली ये तो अब बेसिक मैथ्स का पार्ट है, ये आई होप आप लोगों को आता होगा। देन आपका रेशियो निकल के आ जाएंगे, डायनामीटर सबके सेम है फिफ्टी फिफ्टी। अब five ratio three ratio two और आपके पाँच छः सात नौ दस, मतलब पाँच by ten, three by ten and two by ten, ये आपके न्यू रेशियो निकल के आए हैं, सेक्रीफाइस रेशियो निकल के आए हैं। जो हमारे सेक्रीफाइस रेशियो होते हैं वो मैंने आपको समझाया था सिर्फ सिंपल केस में, वही ओल्ड रेशियो के इक्वल होते हैं। हमारा चेक हो गया इस तरीके से। नॉर्मल केस बिल्कुल नॉर्मल दिखेगा, जहाँ इक्वल आ रहे हैं समझ जाओ वो सिंपल केस का क्वेश्चन है। अब हम बात कर लेते हैं, क्वेश्चन फर्स्ट हमारा ये था, X Y Z are the partner sharing profit loss in the ratio five ratio, ये हमारे ओल्ड रेशियो जैसे अभी मैंने आपको समझाया था ओल्ड रेशियो। ये एडमिट हो रहा था वन बाई फाइव से, सिर्फ इतना दे रखा था, हमें सिर्फ कैलकुलेट न्यू रेशियो करना था। तो सबसे पहले एक बार मैं रिपीट कर देती हूँ, हमने प्रॉफिट माना वन, वन को माइनस किया, देन हमें पता चल गया फोर बाई फाइव, मतलब एक्स वाई जेड ने कुछ सेक्रीफाइस किया है। अब क्या सेक्रीफाइस किया है वो देखने के लिए हम मल्टीप्लिकेशन करेंगे, मल्टीप्लिकेशन करा, देन सबका फिफ्टी आ रहा था तो डिनोमिनेटर में फिफ्टी बनाना था, देन वन बाई फाइव का भी हमने फिफ्टी बनाया, then ten ratio six ratio ratio four ratio five हमारे निकल के आ गई वैल्यू। ये हमारे टोटल ओवरऑल क्या हो गए, ये हमारे ओवरऑल न्यू रेशियो निकल के आ गए, न्यू रेशियो की कैलकुलेशन चाहिए थी। देन हम सेक्रीफाइस रेशियो दिखाएंगे तो sacrifice equal to old ratio होते हैं, सेम ही आएंगे वैल्यू।
अब क्वेश्चन थर्ड की बात कर लेते हैं। सेकंड आप लोगों ने करना, थर्ड है A B are the partner sharing profit three ratio two, C is admitted for, ध्यान से सुनिएगा, for one by four, four four है ऑफ है, तो इससे हमें पता चल रहा है मल्टीप्लिकेशन है for one by four shares, ठीक है। ए बी अब सी एडमिट हो रहा है मतलब टोटल फर्म की वैल्यू जैसे हमने पहले किया था वन मानेंगे, देन वन बाई फोर से हम वन को माइनस करेंगे, देन वैल्यू निकल के आ जाएगी, देन ए और बी का उतना कंट्रीब्यूशन हो रहा होगा। सिंपल मेथड जैसे हम कर रहे हैं, थ्री बाई फोर को हम मल्टीप्लाई करेंगे। अब इसमें A B are the shares equally in future, means जो वो शेयर्स डिस्ट्रीब्यूट करेंगे वो इक्वली कर रहे हैं, मीन्स वो हाफ वन बाई टू कर रहे हैं, one ratio one ratio one कर रहे हैं, मीन्स वन बाई टू, क्योंकि फ्यूचर में वो इक्वली शेयर कर रहे हैं। तो हम न्यू रेशियो निकालते समय हम इक्वली इन लोगों का शेयर्स मल्टीप्लाई करके निकाल देंगे। तो इस तरीके से हमारे न्यू रेशियो, न्यू रेशियो सिर्फ मल्टीप्लिकेशन करके निकलना है। चेंज इन प्रॉफिट में आप अलग तरीके से, आप इसलिए मिक्स मत करना बिल्कुल भी चैप्टर को, दोनों चैप्टर अलग हैं, अलग तरीके से ही मैं स्टेप बाय स्टेप आपको समझाऊंगी, इसे आप स्टेप बाय स्टेप ही समझने की ट्राई करिएगा। जैसे कि आपका नॉर्मल केस मैंने आप एक समझाया, अब ये आपका थोड़ा सा सेक्रीफाइस वाला केस था जिसमें ए बी ने अपने सेक्रीफाइस कर दिए शेयर्स इन फ्यूचर में इक्वली, तो equally one by two one by two, तो न्यू रेशियो निकल के आया three ratio three ratio one. अब सेक्रीफाइस रेशियो निकालेंगे तो ओल्ड के वो इक्वल आ जाएंगे, ओल्ड रेशियो का फॉर्मूला लगाएंगे तो ओल्ड रेशियो मैंने old ratio three by five और टू बाई फाइव थे, और new ratio three by eight और थ्री बाई एट है। तो हम new ratio three ratio three ratio one, बस हमें न्यू रेशियो पे हमारी कहानी ख़त्म हो जाती है, क्योंकि उसमें क्वेश्चन में कैलकुलेट करने को सिर्फ न्यू रेशियो मांगे हैं। सिंपल सीधा है, हमें मल्टीप्लिकेशन करके दिखानी है और कुछ भी नहीं है। क्वेश्चन फोर्थ पढ़ लेते हैं। A B C are the partner, ये आपका एक आपका केस सेकंड था, देन आपका केस तीन केसेस मैंने आपको इसमें बताए हैं कि आपके थ्री केसेस हम इसमें स्टडी करेंगे, case one, case two and case three. तो केस वन के हम क्वेश्चन अगर देखें तो केस वन जो था हमारा वो ये वाला था जिसमें हमने सिंपल ओल्ड रेशियो देखे, देन हमने कंपनी का मल्टीप्लिकेशन दी और हमारा question complete. Then third question हमने पढ़ा, उसमें फ्यूचर में वो इक्वली हो रहे थे, देन हमने वो मल्टीप्लिकेशन करे एंड देन क्वेश्चन ये हमने सिंपल केसेस पढ़े हैं।
अब हम क्वेश्चन फोर देख लेते हैं, जिसमें हम केस नेक्स्ट केस देखेंगे, जिसमें न्यू partner जैसे A B C are the partner sharing profit in the ratio two ratio two ratio one, D admitted as a new partner one by six share, C will retain. अब रिटेन वाला केस है ये, रिटेन। फर्स्ट केस मैंने आपको समझाया जो सिंपल था, सेकंड केस सिर्फ मल्टीप्लिकेशन करनी थी क्योंकि वो आपका कैसा केस था, वो एज अ जो मैं आपको बता रही थी सरेंडर है या गिव है, देने की बात आ रही है, तो उसमें सिर्फ हम मल्टीप्लिकेशन करके दिखाते हैं। नॉर्मल केस आपको पता है मल्टीप्लिकेशन देन माइनस, देन इधर मल्टीप्लिकेशन, इधर डायरेक्ट आप माइनस करके दिखाओगे कि फॉर, फॉर की बात है, फ्रॉम की बात है, मल्टीप्लिकेशन, देन इधर माइनस होगा लास्ट वाले केस में, जो केस आपका एक्वायर का है या टेक मतलब ले लिए हैं उससे, तो जो जिसने लिए हैं उसके में एडिशन और जिस जो दे रहा है उसके में माइनस, सिर्फ इतना करके दिखाना है लास्ट वाले केस में। सरेंडर वाले केस में सरेंडर जिसने करे हैं उसमें से मल्टीप्लिकेशन होता है। फर्स्ट केस मैंने आपको समझा ही दिया है, केस वन ओल्ड रेशियो हमारे इतने थे, ये एडमिट हो रहा था, फर्म हमने one by five four by five लिया, फिर एक्स वाई जेड के हमने न्यू रेशियो मल्टीप्लिकेशन से निकाले। देन हम आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन में ए बी है, ए बी हमारा partner है जिसके three ratio two ratio five है, सी एडमिट हो रहा है वन बाई फोर से। जब सी प्रॉफिट कितना है वन का है तो one minus one by four तो थ्री बाई फोर, मतलब ए और बी ने कितने का सेक्रीफाइस करा है, ए और बी ने सेक्रीफाइस जो करा है वो थ्री बाई फोर का किया है। तो ए और बी ने जब थ्री बाई फोर का करा है तो three by four multiply by और इन फ्यूचर में कितना हाफ दे रहे हो, तो वन बाई टू से हाफ से मल्टीप्लाई कर दो तो three by eight then three by eight. और अब हमें एट ही लाना है नीचे डेनोमीटर, तो हम वन बाई एट से मल्टीप्लाई कर देंगे, then new ratio three ratio three ratio one आ जाएंगे। न्यू रेशियो निकालने के लिए सिर्फ हमें मल्टीप्लिकेशन करना होता है एंड सेक्रीफाइस निकालने के लिए हमें सिंपल माइनस। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की, अगर हम बात कंप्लीट यहाँ पे हो चुकी है हमारा क्वेश्चन थर्ड, एक जगह हम बात कर लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर्थ की। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या है, A B C are the partner sharing profit in the ratio two ratio two ratio one and D is admitted as a new partner for one ratio six six share. C will remain retain his original share, मतलब सी ओरिजिनल शेयर ले रहा है, मतलब रिटेन कर रहा है, मीन्स वन बाई फाइव।
अब कैलकुलेट करना है new profit sharing ratio and sacrifice ratio also. तो सेक्रीफाइस के लिए हम माइनस कर देंगे। अब ओल्ड रेशियो हमने सबसे पहले देखे, फिर डी एडमिट हुआ है, कितने से एडमिट हुआ है, वन बाई सिक्स शेयर से, फर्म के हमने पूरे शेयर प्रॉफिट के वन माने। अब सी एडमिट हुआ है वन बाई सिक्स से, सिर्फ वन बाई सिक्स शेयर से सी का एडमिशन दिखा रहे हैं। D is admitted as a new partner, A B C are the partner, C retain कर रहा है his original share, मतलब सी अपना ओरिजिनल शेयर दे रहा है, तो वन बाई फाइव सी दे रहा है, डी एडमिटेड हो रहा है new partner one by six से, तो सी एडमिट हो रहा है, तो एडमिट में तो हम माइनस करते हैं और जो रिटेन कर रहा है partner उसका भी हम माइनस करेंगे, बस इतना चेंजेस है, बाकी सब सेम है। फिर एलसीएम लेंगे, जो रिटेन कर रहा है partner उसे भी माइनस करेंगे और जो एडमिट हो रहा है partner उसका भी माइनस करेंगे। Then A B का हम देखेंगे, ए बी partner ने सेक्रीफाइस करा है, सी ने तो रिटेन कर लिया, तो ए बी हमारे दो partner बचते हैं सिर्फ, तो दो partner का रेशियो दो बाई दो, मतलब अब हम करेंगे इसे डिवाइड कर लेंगे तो मल्टी तो टू से टू कट जाएगा तो वन रेशियो वन आ जाएगा, वन बाई टू हो जाएगा, तो ए का वन बाई टू, बी का वन बाई टू, सी का one by two. Is it clear? कोई कन्फ्यूजन की इसमें बात नहीं है, क्योंकि हमारा ये एलसीएम लेने के बाद उन्नीस बाई तीस आया था, मतलब उन्नीस बाई तीस का शेयर्स आया है, तो उन्नीस बाई तीस से हम वन बाई टू की मल्टीप्लाई कर देंगे। अब हमें साठ लाना है, तो सी वन बाई फाइव से था और डी वन बाई सिक्स से था। अब हमें नीचे डिनोमिनेटर सिक्सटी लाना है, तो ट्वेल्व ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर दी, then हमारा ten ratio nineteen ratio twelve ratio ten हो गया। Then हम सेक्रीफाइस रेशियो का फॉर्मूला लगाएंगे, ओल्ड रेशियो माइनस न्यू। अब ओल्ड रेशियो हमारे ये सारे ऊपर दे रखे हैं, न्यू रेशियो हमारे अभी निकल के आए हैं, तो सारी वैल्यू, क्योंकि old ratio two by five, two by five, one by five, one by six है, और न्यू रेशियो क्या निकल के आए हैं, nineteen by sixty, nineteen by sixty, twelve by sixty and ten by sixty. इसे कैलकुलेट करके देखिएगा। और फिर कोई क्वेरी होती है तो शाम को जब साढ़े सात बजे आपकी क्वेरी क्लास होगी तो उसमें आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। अब then next दो तीन क्वेश्चन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो क्लिप में क्लियर करती हूँ।